नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। bihar में मौसम के मिजाज की बात करें तो इस वक्त गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है। बात अगर हम राजधानी पटना की करें तो प्रदेश में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान अगर कोई रहा तो वो राजधानी पटना है। ऐसे में अब आपको बताएं कि मौसम विभाग ने बारिश होने की संभावना जताई है, यानी कि जहां एक तरफ पारे में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, गर्मी से लोग बुरी तरह से परेशान हैं, तो वहीं अब बारिश होने की बात भी मौसम विभाग की तरफ से कही गई है। ऐसे में क्या कुछ संभावना जताई गई है मौसम विभाग की तरफ से और किस तरह से मौसम में बदलाव के बात कहे गए हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि 24 घंटे में राजधानी पटना प्रदेश का सबसे गर्म स्थान रहा। यहां गुरुवार को अधिकतम तापमान सामान्य से 5 डिग्री अधिक रहा। वहीं अधिकतम तापमान उनचालीस दशमलव चार डिग्री रिकॉर्ड किया गया। न्यूनतम तापमान अठारह दशमलव छह डिग्री दर्ज किया गया। मार्च में अधिकतम तापमान ने बीते 11 वर्षों के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। मौसम विभाग के अनुसार 25 मार्च साल 2011 को सैंतीस दशमलव पाँच डिग्री दर्ज किया गया था। इसके और पहले अगर मार्च 2010 की बात की जाए तो अधिकतम तापमान इकतालीस दशमलव चार डिग्री तक पहुंच गया था। प्रदेश में पछुआ का प्रभाव बने होने के कारण ऐसा हो रहा है। अगर पटना के न्यूनतम तापमान की बात करें तो गुरुवार को अठारह दशमलव छह डिग्री रिकॉर्ड किया गया। प्रदेश में पछुआ की गति 6 से 8 किलोमीटर प्रति घंटा है। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में अगले 4 से 5 दिनों तक मौसम शुष्क बना रहेगा। आसमान मुख्य रूप से साफ रहेंगे। पछुआ हवा के प्रभाव से राज्य का मौसम ऐसा होने वाला है। इसके साथ ही प्रदेश में अभी अधिकतम तापमान सैंतीस से उनचालीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। आने वाले समय में अधिकतम तापमान में और ज्यादा बढ़ोतरी होगी। अधिकतम तापमान में सामान्य से दो चार डिग्री की वृद्धि के आसार हैं, यानी बहुत जल्द bihar में पारा 40 के पार रहने वाला है। ऐसे में लू आदि को लेकर भी सतर्क रहने की जरूरत है। अप्रैल में तापमान में वृद्धि होने के साथ प्रदेश में हल्की बारिश भी हो सकती है। इस बात का पूर्व अनुमान मौसम विभाग की तरफ से जताया गया है। तो आपको बताएं कि इस बार की गर्मी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। चाहे साल 2011 की बात करें, साल 2010 की बात करें, तो इस बार जो पारे है उसमें लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है और यही वजह है कि इस बार की गर्मी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। ऐसे में मौसम विभाग की तरफ से अप्रैल के महीने में बारिश होने की बात कही गई है और ये संभावना जताई गई है कि इस वक्त यानी कि अगले चार से पाँच दिनों तक गर्मी से कोई राहत नहीं मिलेगी और ये पारा बढ़कर 40 डिग्री तक भी पहुंच जाएगा। लेकिन जैसे ही अप्रैल महीने की शुरुआत होगी उस वक्त हल्की बारिश होने की संभावना मौसम विभाग की तरफ से जताई गई है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।